नमस्कार दोस्तों, budget 2021 अब हमारे सामने है और इस budget 2021 का इंडिविजुअल्स की टैक्स लायबिलिटी पर क्या इफेक्ट रहेगा, इसी बात को लेकर के आज की ये वीडियो आपके सामने प्रस्तुत है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इंडिविजुअल टैक्स रेट्स में क्या कोई चेंजेस आए हैं। No changes in slab rates, यानी जो स्लैब रेट्स हमारे पास में ओल्ड slab rate और न्यू slab rate, जो न्यू slab rate थी सर वो पिछले बजट से चेंजेस आए थे उसमें, उसमें भी कोई परिवर्तन नहीं है। पुरानी स्लैब रेट्स में भी सर इंडिविजुअल असेसीज के लिए कोई चेंजेस नहीं है। No changes in surcharge and higher education cess rate, surcharge की रेटों में भी सर और हायर एजुकेशन की रेट्स में भी कोई डिफरेंस नहीं आया है। No changes in standard deduction, जैसे पहले स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार रुपए तक अलाउड था सैलरीड पेड एम्प्लॉइज को, उसी प्रकार इस साल भी सर पचास हजार का स्टैंडर्ड डिडक्शन रहेगा इस साल, मतलब financial year 2021-22। No changes in deduction under section 24B as well as section 80C and the benefit of 80EEA extended up to 31st of March 2022। इसका मतलब क्या है सर, जो 80C की लिमिट्स है 1.5 लाख रुपए की, या सेक्शन 24 क्लॉज बी में 2 लाख रुपए तक का आप सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी पर इंटरेस्ट का डिडक्शन लेते हैं, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हुआ। हाँ, सेक्शन 80EEA में जो एक 45 लाख रुपए तक की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू के हाउस प्रॉपर्टी खरीदने पर एक्स्ट्रा 1.5 लाख के इंटरेस्ट के डिडक्शन की व्यवस्था थी सर, उसकी लास्ट डेट थी 31 मार्च 2021, जिसे एक साल बढ़ा करके 31 मार्च 22 कर दिया। अर्थात अगर आपने वित्त वर्ष 2021-22 में भी प्रॉपर्टी ले ली तो भी आपको वो 1.5 लाख का एक्स्ट्रा डिडक्शन इंटरेस्ट का मिलेगा। No changes in the rebate amount of rupees 12,500 under section 87 A, rebate का क्वांटम भी सर सेम है। And finally no changes in tax rate on capital gain. Capital gain की टैक्स रेट भी सर जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन की और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की है, उनमें भी किसी प्रकार का कोई परिवर्तन सर इस बजट से नहीं किया गया है। रिलीफ फॉर senior citizens पर बात करते हैं सर कि भारत सरकार ने यह कहा कि साहब 75 इयर्स या उससे ऊपर की एज के senior citizens को रिटर्न भरने से एग्जम्पशन दी जाएगी। सर ध्यान से सुनिएगा इस बात को, रिटर्न भरने से एग्जम्पशन की बात है, कहीं पर भी टैक्स लायबिलिटी पेमेंट से एग्जम्पशन की बात नहीं है। यानी जो थ्रेशोल्ड लिमिट है senior citizens के लिए 60 इयर्स या उससे ऊपर में हम बोलते हैं 3 लाख रुपए तक कोई टैक्स लायबिलिटी नहीं है टोटल इनकम, और 80 इयर्स या उससे ऊपर के केस में 5 लाख रुपए तक की टोटल इनकम पर कोई टैक्स लायबिलिटी senior citizen को नहीं है। ये जो रेट्स हैं, ये जो एग्जम्पशन लिमिट्स हैं वो यथावत है, उनमें कोई परिवर्तन नहीं। तो सरकार ने फिर चेंज क्या किया, गवर्नमेंट ये प्रपोज कर रही है सर, या जो बिल में बात की गई है वो ये है कि no ITR will be required for senior citizen on और above 75 years of age if they provide a declaration to the banker. अगर आप पेंशनर हैं और आपकी पेंशन के साथ केवल और केवल इंटरेस्ट इनकम है, तो एक नया सेक्शन सरकार 194P लेकर के आ रही है, जिसमें यह कहा गया कि साहब आप अपने बैंक को अपनी पेंशन की और इंटरेस्ट इनकम की घोषणा कर दें और आपके पास कोई और इनकम नहीं है, तो आपके डिक्लेरेशन के केस में बैंकर आपकी ओर से आपकी डिटेल फिलअप कर देगा, अपडेट कर देगा और ऐसी परिस्थिति में आपको रिटर्न भरने से एग्जम्पशन है। मैं फिर रिपीट करता हूं सर, केवल रिटर्न भरने से एग्जम्पशन की बात की गई है, ऐसा नहीं कह रहा कि 75 साल या उससे अधिक के senior citizen को किसी प्रकार की टैक्स लायबिलिटी से पूर्णतः फ्री कर दिया गया है। नहीं सर, टैक्स लायबिलिटी लागू रहेगी। आगे सुनिएगा। अब बात करता हूं दोस्तों changes for businessman and professionals. जो सर सेक्शन 44 एडी या एडीए की लिमिट्स पर हम चर्चा करते हैं, जैसे सेक्शन 44 एडी का बेनिफिट 2 करोड़ रुपए तक के टर्नओवर पर लिया जा सकता है, या 44 एडीए प्रोफेशनल्स के केस में 50 लाख तक के केस में आप 50% मिनिमम इनकम बता दें तो चलेगा। इन स्लैब्स में, इन लिमिट्स में कोई चेंजेस नहीं आए हैं सर। साथ ही टैक्स ऑडिट की लिमिट भारत सरकार ने 10 करोड़ रुपए करने की बात करी है, लेकिन ये 10 करोड़ रुपए की लिमिट सर तभी लागू होगी जहां आपके टोटल पेमेंट्स और टोटल रिसीट्स में 5% से ज्यादा के पेमेंट कैश नहीं है और 5% से ज्यादा के रिसीट कैश नहीं है। तो वित्त वर्ष 2021-20 में, 21-22 में सर ये पर्टिकुलर टैक्स ऑडिट की लिमिट आपको 10 करोड़ रुपए तक भी टैक्स ऑडिट नहीं कराने के लिए एग्जम्प्ट करेगी। आईटीआर फाइलिंग ड्यू डेट्स में सर जो सरकार थोड़ा सा चेंज लेकर के आई है वो ट्रिकी सा है कि भारत सरकार सर असेसमेंट की टाइम लिमिट्स को सिग्निफिकेंटली रिड्यूस करती आ रही है पहले से। तो अब भारत सरकार ये कह रही है साहब कि आपकी जो नॉर्मल ड्यू डेट होती है रिटर्न फाइलिंग की, जैसे मैं अगर बात करता हूं कि आप जनरली फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के बाद 31 जुलाई तक अपनी रिटर्न फाइल करते हैं, तो भारत सरकार ये कह रही है कि ओके 31 जुलाई तक जो लोग रिटर्न नहीं भरते उन्हें अगले साल की 31 मार्च तक भी रिटर्न भरने का हम ऑप्शन देते हैं। अब वो 31 मार्च तक के रिटर्न भरने की समयावधि को 3 महीने और कम किया जा रहा है, यानी वित्त वर्ष 2021-22 में अगर आप अपनी रिटर्न टाइमली नहीं भरेंगे तो आपको बिलेटेड रिटर्न भरने का टाइम केवल 31 दिसंबर तक का मिलेगा। तो इस प्रकार से sir due date of filing return में चाहे बिलेटेड रिटर्न हो और चाहे रिवाइज रिटर्न हो, उन दोनों की ही डेट्स, फाइनल डेट यानी लास्ट से लास्ट डेट असेसमेंट ईयर 2022-23 में फर्दर 3 महीने से कम की जा रही है, ऐसा इस बजट में प्रस्तावित है। Reduction in assessment opening time limits पर बात करता हूं दोस्तों। असेसमेंट ओपनिंग की टाइम लिमिट पर जो प्रस्ताव आया है वो क्या है कि अब तक सर जो असेसमेंट ओपन होता है वो होता है sir 0 to 4 year without any quantum, यानी 4 साल up to the end of relevant assessment year तक बियॉन्ड एनी मॉनेटरी लिमिट आपका असेसमेंट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट खोल सकता है, और 4 साल के बाद में सर 6 साल तक आपका असेसमेंट खोला जा सकता है, provided minimum reason to believe कि आपके पास में कोई इनकम एस्केप्ड रह गई असेस होने से 1 लाख की। 1 लाख की लिमिट सर बहुत ही अव्यवहारिक लिमिट थी। भारत सरकार ने यहां पर 2 चेंजेस किए हैं। 0 टू 4 की लिमिट को सर 0 टू 3 कर दिया है, यानी असेसमेंट ईयर खत्म होने के तीन साल बाद तक आपकी इनकम का assessment without any monetary limit section 147 of income tax law में किया जा सकता है। लेकिन सर तीन से दस साल में जब आपका असेसमेंट किया जाएगा, यानी असेसमेंट ईयर खत्म होने के तीन साल बाद, तो मॉनेटरी लिमिट लागू होगी पचास लाख की। इससे क्या होगा सर, जो असेसीज जिनके पास में छोटे अमाउंट्स का किसी प्रकार से एस्केपमेंट जानबूझकर अथवा गैर जानबूझकर रह जाता है, उनका जो हरेसमेंट छह साल तक होता था सर, वहां पर उनकी टैक्स लायबिलिटी, इंटरेस्ट, पेनल्टी, अब भारत सरकार अपनी तीन साल के अंदर अंदर अगर उन्हें कैप्चर कर लेती है तो बहुत अच्छा, नहीं तो उसके बाद केवल उन्हीं असेसीज को परेशान किया जाएगा या उन्हें राडार पे लिया जाएगा जिनकी इनकम एस्केप्ड असेसमेंट पचास लाख रुपए या उससे ज्यादा की रहेगी। तो दोस्तों कुछ और भी ऐसे छोटे-छोटे अमेंडमेंट्स हैं जो बड़े महत्वपूर्ण हैं, लेकिन उन पर कुछ अलग से मैं कुछ मटेरियल बना करके आपके सामने वीडियो के थ्रू लाने की कोशिश करूंगा। जैसे भारत सरकार ने डिस्प्यूट रेजोल्यूशन स्कीम की बात करी है, तो एक बार जब इस स्कीम के बारे में कुछ डिटेल्स आती हैं तो मैं आपके सामने उस पर भी अपडेट्स लाने की कोशिश करता हूं। मैं आशा करता हूं आज की ये वीडियो आपके लिए बजट्स पर इंडिविजुअल के टैक्स रेट्स का क्या इंपैक्ट रहेगा, उनके संदर्भ में कंप्लायंसेज में क्या इंपैक्ट आएगा, उनको किसी न किसी रूप में आपके सामने लाने में सफल रहेगी। और इसी आशा के साथ बहुत सारी शुभकामनाएं कि वित्त वर्ष 2021-22 आप सबके लिए शुभ एवं मंगलमय हो। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।